दोस्तों आज का वीडियो हमारा सोलर सेल का वायरिंग हम किस प्रकाश से हमारे घर में करेंगे उसके बारे में हैं दोस्तों यहाँ पे आप एक सोलर सेल देख रहे हैं यहाँ पे जो हमने सोलर सेल का इस्तमाल किये थे यदि यह 12 बोल्ट का है तो यहां पे जो हम बैटरी का इस्तमाल करेंगे वो भी हमारा 12 बैटरी का बैटरी होगा ठीक है दोस्तों यहां पे जो हमारा बैटरी होगा उसका रेटिंग यानि की बोल्टेज हमारा सोलर सेल के बराबर होना चाहिए दोस्तों यह जो हमारा सोलर सेल है इसको यदि हमें इस इस बैटरी को चार्ज करने के लिए इस्तमाल करना है तो यहाँ पे हम डारेक्ट कनेक्शन नहीं करते हैं यहाँ पे हमें एक सोलर चार्ज कंट्रोलर का इस्तमाल करना पड़ेगा यह हमारा सोलर चार्ज कंट्रोलर होता है अब यह जो हमारा सोलर चार्ज कंट्रोलर है इसके जो positive terminal होती है, वहाँ से एक वायर को connect करके लाएंगे, और जो हमारा solar charge controller होती है, उसका जो पहला terminal होता है, यानि कि ये वाली terminal, इस terminal पे हम वायर को connect कर देते हैं, ये जो हमारा पहला terminal होती है, इस terminal पे हम solar cell का जो positive वायर होती है, उसको connect करते हैं, ठीके दोस्तों, अब ये जो हमारा solar cell है इसका जो negative wire है उसको हम ले जाके इस दूसरे वाले terminal पर connect कर देंगे यह हमारा negative terminal हो जाएगा अब यहाँ पर हमने इसका connection कर दिया तो यहाँ पर जो हमारा solar charge controller था इसको input power supply मिल गया solar cell के दौरा ठीके दोस्तों अब यदि मुझे यहाँ पर battery का इस्तमाल नहीं करना है यानि कि मुझे यदि इस solar cell के दोरा directly किसी bulb को या भी electrical equipment है जो DC से चलती है यदि मुझे उसको connect करना है तो मैं direct connect कर सकता हूँ यहाँ पर example के लिए मैंने solar charge controller था इसका जो दो लास्ट टर्मिनल है यानि कि यह वाली टर्मिनल यह वाली positive terminal होती है और यह negative terminal होती है यह output power supply होती है DC के लिए ठीके दोस्तों तो मैं क्या करूँगा यहाँ से एक बार को connect करूँगा और इसको ले जाके हमारा जो बल्ब है उसको positive supply दे दूँगा इसी प्रकार से यह जो दुसरा टर्मिनल है यहाँ से एक बार को connect करके लेके जाऊँगा और इसको क्या करूँगा बल्ब को negative supply दे दूँगा ठीके दोस्तों अब यदि मैं इस प्रकार से connection करता हूँ तो यहाँ पे जो हमारा solar cell का output voltage मिलता है वो सिधे ही इस बल्ब को मिल जाएगा जिससे जितने टाइम यह हमारा solar cell voltage को produce करेगा उटने टाइम हमारा bulb glow करेगा लेकिन यदि रात होती है तो यह रात में हमारा जो बल्ब है वो off जाएगे क्योंकि रात में हमारा solar cell होती है वो काम नहीं करता दोस्तों आपके मन में एक सवाल आ रहा होगा कि यहाँ पे हम solar charge controller का इस्तमाल क्यों कर रहे हैं दोस्तों देखिए यहाँ पे हम solar charge controller क इस्तमाल इसलिए कर रहे हैं क्योंकि यहाँ पे जो हमारा solar cell होता है वो दिन के समय में अलग-अलग voltage को produce करता है यानि कि यदि हमारा जो धूप है यानि कि sunlight है वो normal condition में तो यह जो हमारा solar cell है वो बाड़ बोल्ट प्रड्यूस करेगा लेकिन यदि हमारा जो धूप है वो क जादा voltage प्रड्यूस करेगा आपको यहाँ पे मैं बता दूँ कि यह जो हमारा solar cell है यह 20 बोल्ट तक बोल्ट प्रड्यूस कर सकता है अब यदि मैं इसको डारेक 20 बोल्ट दे दूँ तो हमारा जो बैट्री है वो डेमेज हो सकता है या फिर जो equipment हम connect करेंगी वो भी यदि हमें बीना बैट्री का इस्तमाल किए DC appliance को connect करना है तो कैसे करेंगे अब यदि मुझे यहाँ पे बैट्री को भी connect करना है तो देखिए कैसे करेंगे यहाँ पे जो बैट्री है उसको connection करने के लिए हम क्या करेंगे यह जो हमारा solar charge controller है इसका जो तीसरा terminal है यह वाली इस terminal से हमें एक वाल को connect करके इसको ले जाके हमारा जो बैट्री है उसके positive terminal पे connect कर देंगे जिससे क्या होगा जो हमारा positive supply है वो हमारे battery में पहुँच जाएगी ठीके अब यह जो हमारा fourth number का terminal है यह हमारा negative supply होती है ठीके तो यहाँ से में एक वाल को connect करके ले जाके हमारा जो बैटरी है उसको negative supply दे दूँगा तो यहाँ पे हमने connection कर दिए ठीक है दोस्तों तो यहाँ पे हमारा जो solar charge controller था उसमें जितने भी connection करने तो वह complete हो गया अब दोस्तों यहाँ आप इस अपका से connection करते हैं तो आपका जो solar cell है वो यहाँ धूप में है यानि कि voltage को produce कर रहा ह तो क्या होगा यहाँ पे जो हमारा solar charge controller है वो इस बैटरी को भी charge करेगा और कुछ हिस्सा इस bulb को देगा जिससे कि यह जो bulb है वो glow करेगा अब यदि यह जो bulb है वो इसका load जादा है इस solar cell से तो उस condition में क्या होगा हमारा battery charge नहीं हो जितने भी power supply produce होगा वो सीधे इस output में च connect किये हैं यहाँ पे वो जदी कम है तो उस condition में हमारा battery charge होती है ठीक दोस्तों यहाँ पे आप load करने करने से पहले आपको यह मारत होना चाहिए कि आपका solar cell है वो कितने watt का है और उस watt के reserve से हम यहाँ पे load को भी connect करते हैं ठीके दोस्तों अब दोस्तों देखिए हमारे घर म सबसे आदा तो AC appliance होती है यानि की AC load होता है ठीक दोस्तों तो यहाँ पे मैंने एक जामपर के लिए एक पंखा और दो LED बल्ब ले लिया हूँ ठीक दोस्तों देखिए यह जो हमारा पंखा और दो LED बल्ब है इसको चालू और बन करने के लिए यहाँ पे मैं एक switchboard का इस्त करने वाली है ठीक दोस्तों और यहाँ पे हमारे पास एक battery है आपको मालूम हिऊगा battery DC supply देता है तो यहाँ पे हमें DC supply को AC में convert करना पड़ेगा तो AC में convert करने के लिए यहाँ पर में inverter का इस्तमाल करेंगे ठीक रोस्तों तो यह हमारा inverter हो जाएगा इसके दोरा हम DC supply को AC में convert करेंगे तो यह जो हमारा inverter है वो simple inverter है ठीक है यहाँ पर आपको solar inverter भी मिल जाएगा दोस्तों यह जो हमारा inverter है इसमें आपको तीन केबल दिख रहे होगे एक तो यह red वारा केबल दूसरा यह black वाली और यह input power supply के लिए केबल होता है ठीके तो खुल में लाके inverter में तीन केबल है अब यह जो हमारा inverter का red केबल है इस केबल को हमें बैटरी के positive terminal के साथ connect करना होता ह तो यहाँ पर हमने इसको connect कर दिया अब यह जो black केबल है इसको हम बैटरी के negative terminal के साथ connect कर देंगे तीके जिससे क्या होगा हमारा inverter है उसको input power supply बैटरी के द्वारा मिल जाएगा अब हमारा inverter था उसको हमने input power supply दे दिया बैटरी के द्वारा दोस्तों यह जो हमारा inverter है वो output output power supply इस socket में देता है अब यदि मुझे इस load को इस inverter के साथ connect करना है तो यहाँ से हमें power supply लेना पड़ेगा तो यहाँ से power supply लेने के लिए मैं एक plug top का इस्तमाल करूँगा ठीकि दोस्तों यह हमारा plug top हो जाएगा अब इस plug top के द्वारा ही हम इस appliance को connect करेंगे दोस्तों यह जो हमारा fan और bulb है इनको हम direct power supply यहाँ से ले जाके connect नहीं करेंगे क्योंकि यह जो हमारा appliance है उसको control करने के लिए यहाँ पर हमने एक switchboard का इस्तमाल किये थे तो यहाँ से जो हमारा plug top है उसमें से एक wire को connect करेंगे और इसको ले जाके हमारा switchboard है उसके किसी भी एक switch के साथ connect क तौरा ठेके द्वारा ठेके दूस्तों अब नशमें से याद रहेगा यहाँ पर आपको प्लग ट्रूप है उसका जो दाहिना पी नहीं उस घाम पीन पर आपको फेस वाली wire को करना है ठेके दोस्तों अब यहाँ पर मैंने switchboard में यह जो हमारा switch है इसको down mid power supply मिलिया इपि इस fan को यदि मुझे चालू करना है तो इस switch को प्रेस करके चालू करूँगा लेकिन यह जो हमारा fan है इसके speed को भी मुझे control करना है तो उसके लिए मैंने यहाँ पे एक regulator लगाया हूँ तो इस fan को control करने के लिए regulator का भी इस्तेमाल करूँगा तो दोस्तों इसके लिए मैं क्या करूँगा यह जो हमारा switch है इसके output terminal से एक wire को connect करूँगा और इसको लेजा के हमारा जो regulator है उसको input power supply दे दूँगा दोस्तों यह जो हमारा regulator है इसके output terminal से एक wire को connect करूँगा और इसको ले जाके हमारा जो fan है उसको input power supply दे दूँगा याने कि fair supply दे दूँगा दोस्तों यह जो हमारा fan होता है उसके बीच में एक capacitor को भी connect करते हैं दोस्तों यह जो मेरा socket है इसको control करने के लिए मैं इस switch का इस्तमाल करूँगा तो इस switch को input power supply देने के लिए मैं क्या करूँगा यहां से एक wire को look करके इस switch को input power supply दे दूँगा अब यह जो हमारा switch है इसके output terminal से एक wire को connect करूँगा और इसको जाके हमारा जो socket है उसके दाहिने वाले pin के साथ connect कर दूँगा ठीके दोस्तों तो यहां पर हमारा socket है उसको face supply मिल गया अब दोस्तों देखिए यह जो हमारा bulb है यह वाली इस bulb को control करने के लिए मैं इस switch का इस्तमाल करूँगा तो इस switch के तरह हम कैसे इस bulb को control करेंगे देख लिए यह जो switch है इसको input power supply देने के लिए यहां से एक वाल को connect करूँगा और यह जो switch है इसके incoming terminal पे connect कर दूँगा अब यह जो हमारा switch है इसके outgoing terminal से एक वाल को connect करूँगा और इसको लिया के हमारा जो bulb है उसको face supply देदूगा ठीके दोस्तों अब दोस्तों देखिए यह जो हमारा दूसरा bulb है इसको control करने के लिए इस switch का इस्तमाल करूँगा तो इसको भी same connection करूँगा यहां से एक वाल को connect करके इस switch को input power supply देदूगा और इसके outgoing terminal से एक वाल को connect करके इस bulb को हम face supply देदेगे तो यहां पे हमारा जो face supply का connection था वो complete होगे ठीके दोस्तों यदि आपको ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज इस वीडियो पे आपका प्यार और support दिखा दीजीगा दोस्तों प्यार के लिए इस वीडियो पे like कर दीजीगा और support के लिए एक प्यारा सब comment कर दीजीगा दोस्तों आपके like और comment ही मुझे inspire करते हैं कि आपके लिए और भी अच्छे अच्छे वीडियो बनाओ तो please love और support दिखाने के लिए ना भूलिएगा ठीक दोस्तों चलिए आगे बरते हैं अब हमें क्या करना है neutral supply का connection करना है neutral supply का connection करने के लिए यह जो हमारा plug top है इसका जो left hand side वाली pin है यह वाली ठीक है इस pin के साथ हम क्या करेंगे एक वाल को connect करेंगे और इसको लेजा के हमारा जो socket है इस socket के बाए वाले pin में connect कर देंगे यह जो left hand वाली pin है वो हमारा neutral supply के लिए हो जाएगी तो उसके लिए यहां से एक wire को loop करूँगा और इन दोने bulb को neutral supply दे रहूँगा अब दोस्तो देखिए यह जो हमारा socket है इस socket में एक और pin दिख रहा हुआ यह मोटा वाला pin इस मोटे pin में हमें earth connect करना होता है तो यहां से मैंने एक wire को connect करके लाया और इसको इस terminal पर connect कर दिया दोस्तों यह जो wire है वो earthing के दोने कोड़ी है earthing हम क्या करते है विजली के खम्मे से लेके आते हैं यहां फिर हमारे घर में एक road को जमीन के अंदर गार के अर्थ दोस्तों दिखिए यह जो हमने यहां पर inverter का इस्तमाल किये थे इस inverter में एक और additional benefit है क्या additional benefit है दोस्तों देख लिजे यह जो inverter है इस inverter को हम AC power supply के दोरा भी चार्ज कर सकते हैं यहां पर output power supply मिलेगा इस बैटरी को चार्ज करने के लिए ठीक है तो कैसे इसको चार्ज करेंगे उसको ब्यारे में भी समझ लिए यहां पर हमें inverter को AC power supply से चार्ज करने के जोर क्यों है दोस्तों समझ लिए दोस्तों यह जो हमारा solar cell है वो कैवल धूप में काम करता है यानि कि इस solar cell पर यह रोशनी पड़ती है तो यह क्या करेगा voltage को प्रडूश करेगा जिससे हमारा बैटरी है जो है वो चार्ज होगा अब हैं तो उस तरत के मौसम में क्या होता है दूप बहुत कम निकलता है जिससे कारण से हमारा बैटरी है वो अच्छे से चार्ज नहीं हो पाता उस condition में हमें इस battery को charge करने के लिए AC power supply की जोड़ पड़ेगा ठीक है तो यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ कि कैसे charge करोगे ठीक दोस्तों तो दोस्तों यह जो हमारा inverter इसको AC power supply दोरा charge करने के लिए यहाँ पर हम एक socket का इस्तमाल करेंगे ठीक है दोस्तों यह जो socket है इस socket को input power supply देने के लिए यहाँ पर मैं एक MCB का इस्तमाल करूँगा अब यह जो हमारा MCB है इस MCB जो input power supply होगा वो man power supply होगा यानि कि जो बिजली के खंबे से power supply आती है उसको हम देंगे यह जो हमारा MCB था उसके एक terminal पर मैंने face supply कनेक कर दिया और डूसरे terminal पर neutral supply कनेक कर दिया अब यह जो हमारा MCB है इसके outgoing terminal से मैं क्या करूँगा neutral supply को कनेक करूँगा और इसको लिए जाके हमारा socket है उसको neutral supply दे दूँगा ठीक है अब यहाँपे जो हमारा face वारी terminal है उसमें से एक wire को कनेक करूँगा और इसको लिए जाके यह जो हमारा switch है इसको input power supply दे दूँगा अब मैं क्या करूँगा यह जो हमारा switch है इसके दौरा मैं इस socket को control करूँगा तो इसके लिए क्या करूँगा यहां से आर्पूर्ट सप्लाई से एक वायर को कनेक करूँगा इस सोकेट को फेस सप्लाई दे दूँगा दोस्तों यहां पे जो कनेक्शन था मैंने उल्टा कर दिया हूँ यानि कि फेस सप्लाई को मैंने बायं वाले पीन पर कनेक कर दिया नीटर सप्राई को दायें वाले पिन पर यहां पर मुझे प्लग्टोप का भी प्लाले को लेक्शन दिखाना है, अब यहां पर मैं प्लग्टोप को लेके आँगा, तो यहां पर वायिंग जो है, वूसको अच्छे सठीका से सो नहीं कर पाँगा, इसलिए मैं यहां पर कनेक जाएगा ठीक है दोस्तों तो यहां पे हमारा जो power socket था उसका connection complete हो गया है अब मुझे क्या करना है इस socket के द्वारा इस inverter को input power supply देना है यानि कि charging के लिए input power supply देना है तो उसके लिए यहां पे एक plug top का इस्तेमाल करूँगा इस plug top के द्वारा मैं इसको input power supply देना है अब दोस्तों देखिए यह जो केबल है यानि कि charging वाली जो केबल है उस केबल को मैं क्या करता हूं एक wire को करने करके लाऊंगा और इस plug top के सार connection कर दूँगा दोस्तों यहां पे मैं plug top का connection आप को explain नहीं करूँगा क्योंकि आपको plug top का connection आता ही होगा दोस्तों यहां पे जो हमारा wiring था वह complete होगा दोस्तों यहां पे एक चीज़ समझ लीजिए दोस्तों यह जो हमारा socket है उसको हमें से चालू करके ना रखेगा यहां पे चालू करके इस लिए नहीं रखेगा क्योंकि यहां पे यहीं इसको चालू करके रखेगा तो यह जो हमारा inverter है वो power supply यहां से लेके direct power supply charging के लिए इस बैटरी को देगा जिससे क्या होगा यहां पे हमारा solar cell तब वो भी इसको चार्ज करेगा बैटरी को और यहां से भी charging voltage मिलेगा जिससे यह जो बैटरी है वो हमारा खरा रहा हो थी दोस्तों हमें केवल एक टाइम पर एक ही charging input का इस्तमाल करना है ठीक दोस्तों तो दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद आया होगा दोस्तों यदि आपको यह वीडियो पसंद आए तो प्लीज इस वीडियो पर like share और comment कर दिजिएगा और यदि आभी तक आपने हमारे चैनल को subscribe ने किया तो subscribe भी कर लिजिएगा इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद